सत श्री अकाल दोस्तों, एक बार फिर से दिल से स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल करेंसी की दुनिया The currencypedia पर। दोस्तों, जैसा कि पिछले वीडियो में आपने देखा कि हमने आपको 1 रुपये के नोटों की कहानी सुनाना शुरू की थी, जो कि हम 1965 तक सुना चुके थे। उसके आगे की कहानी सुनाएंगे आपको हम इस वीडियो में। तो आपका ज़्यादा वक्त न लेते हुए आइए शुरू करते हैं 1965 से आगे की कहानी। लेकिन क्या आप जानते हैं, भारतीय अर्थव्यवस्था का यह सबसे नन्हा नोट आरबीआई नहीं बल्कि भारत सरकार द्वारा जारी किया जाता है। इस 1 रुपये के नोट के अलावा बाकी सभी नोटों पर भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर के हस्ताक्षर होते हैं। यह नोट अन्य नोटों से अलग है और साथ ही कई रोचक पहलू हैं जो 1 रुपये के नोट को अन्य नोटों से अलग बनाते हैं। 1 रुपये के नोट वित्त मंत्रालय द्वारा जारी किए जाते हैं और इस पर वित्त सचिव के दस्तखत होते हैं। आरबीआई अधिनियम 1934 की धारा 24 के तहत 1 रुपये के इन नोटों पर मैं धारक को अदा करने का वचन देता हूं भी नहीं लिखा होता है। साथ ही इसमें सिल्वर लाइन भी नहीं होती है जो बाकी सभी नोटों पर होती है। अगला नोट है A16। इस नोट की डिजाइन को पूरी तरह से चेंज कर दिया गया था। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की फॉन्ट साइज बड़ी करने के साथ साथ इसी के नीचे देवनागरी में भारत भी लिखा जाने लगा। इंटरनेशनल नंबर में अंक 1 बड़ी साइज में नोट के सेंटर में, इसके नीचे पहले देवनागरी में 1 रुपया, बाद में इंग्लिश में 1 रुपी। वाटरमार्क की विंडो को काफ़ी छोटा कर दिया गया, इस वजह से अशोक एम्बलम की साइज भी छोटी हो गई है। कॉइन की इमेज को थोड़ा नीचे की तरफ सरकाया गया है। इसे एडजस्ट करने के लिए नंबर पैनल को भी शिफ्ट किया गया है, राइट से लेफ्ट की तरफ नीचे कॉर्नर में। इस नोट के पृष्ठ भाग में भी चेंज किया गया है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के ऊपर देवनागरी में सबसे पहले भारत लिखा गया है। सिक्के को नीचे की तरफ सरकाने से ऊपर वाली खाली जगह को भरने के लिए यहाँ भी खूबसूरत कलाकारी की गई है। इसके नीचे देवनागरी में लिखे गए 1 रुपये को सिंगल लाइन में कर दिया गया है और इंग्लिश में लिखे हुए 1 रुपी को वाटरमार्क विंडो के नीचे लिखा गया है। इस नोट की साइज भी दोनों तरफ से छोटी कर दी गई है। अब इस नोट की साइज है 63 बाय 97 mm की। S Bhootlingam की सिग्नेचर वाला सबसे सस्ता नोट, वर्तमान मार्केट प्राइस 40 to 60 rupees.
अगला नंबर है A17, secretary ministry of finance S Jagannathan.
Sarukkai Jagannath was a member of the Indian Civil Service. He had served with the central government and thereafter as India's executive director of the World Bank. Prior to being appointed as the RBI governor, his signature appeared on the 17th and 18th issues.
Front side में एस जगन्नाथन के सिग्नेचर हैं और नंबर पैनल के बाद इंसेट लिखा गया है ए, जैसा 1957 तक के नोटों में लिखा जाता था। बैक साइड में ईयर 1967। इसके अलावा सभी कुछ पिछले नोट जैसा समान। वर्तमान मार्केट प्राइस 60 to 90 rupees. अगला नंबर है A18। सब कुछ पिछले नोट जैसा समान, नोट की साइज, कलर, सिग्नेचर, यहाँ तक कि इंसेट भी सेम है, ए इंसेट। चेंज है तो सिर्फ ईयर 1968। फिर भी पिछले वाले नोट और इस वाले नोट के मार्केट प्राइस में काफ़ी अंतर है। 68 वाले नोट की वर्तमान मार्केट प्राइस चल रही है 500 रुपये। तो मेरे पैदा होने का इतना असर पड़ गया कि नोट की वैल्यू 10 गुना बढ़ गई। <laughs> Just joking. अगला नोट है A19। सब कुछ सेम है पिछले नोट जैसा, सिर्फ सिग्नेचर बदल गए। इस नोट पर सिग्नेचर है special secretary ministry of finance IG Patel के।
Dr. Indra Prasad Gordhanbhai Patel, an economist and administrator, joined the RBI as governor after serving as finance secretary and thereafter at the UNDP. His tenure witnessed the demonetization of the high denomination notes as well as the gold auctions.
Inset है बी। बैक साइड में यहाँ सन दिया गया है 1968, जो कि पिछले नोट जैसा समान है। वर्तमान मार्केट प्राइस 40 to 60 rupee. अगला नंबर है A20। सिर्फ एक चेंज है, बैक साइड में सन है 1969। इसके अलावा डिजाइन, फॉर्मेट, कलर, सिग्नेचर, यहाँ तक कि इंसेट भी पिछले नोट जैसा सेम है, इंसेट बी। प्राइस भी सेम है 40 to 60। अगला नंबर है A21। इस नोट में कुछ खास बात है। जैसा कि आपको पता ही होगा कि हम लोगों में बेटे की पहली लोहड़ी बहुत ही धूमधाम से मनाई जाती है और 1969 में मेरा प्रथम जन्म दिवस भी बड़े ही धूमधाम के साथ मनाया गया था। अब आप इसे संजोग माने या कुछ और, भारत का पहला और एकमात्र महात्मा गांधी स्मारक नोट मेरे प्रथम जन्म दिवस यानी 1969 में जारी किया गया था। और एक खास बात, भारत का पहला ऐसा नोट जिस पर वास्तविक सिक्के की फोटो दी गई है। प्लेन इंसेट के इस नोट की वर्तमान मार्केट प्राइस 60 to 90 rupees.
अगला नंबर है A22। Special secretary ministry of finance IG Patel की सिग्नेचर वाले 1 रुपए के इस 1969 वाले नोट की वर्तमान मार्केट प्राइस चल रही है 40 to 60 rupees. अगला नंबर है A23। Special secretary ministry of finance IG Patel की सिग्नेचर वाले सी इंसेट के 1 रुपए वाले सन 1970 के ऐसे नोट की वर्तमान मार्केट प्राइस चल रही है 30 रुपए से 60 रुपए तक। इस नोट पर जो सिक्के की फोटो दी गई है वह सिक्का भी अपने आप में काफ़ी रेयर माना जाता है। आप गौर करेंगे तो हजारों या लाखों रुपए के सिक्के अपने हाथ में उठाने के बाद भी आपको शायद ही 1970 का 1 रुपये का सिक्का देखने को मिला हो। अगला नंबर है A24। सी इंसेट वाले IG Patel के 1971 वाले इस एक नोट की वर्तमान मार्केट प्राइस 30 से 50 रुपए। अगला नोट है A25 inset D, secretary ministry of finance IG Patel के हस्ताक्षर, सन 1971, market price 30 to 50 rupees. अगला note A26 inset D, secretary ministry of finance IG Patel के हस्ताक्षर, सन 1972, market price 20 to 30 rupee. अगला note A27 inset E, secretary ministry of finance IG Patel के हस्ताक्षर, सन 1972, market price 20 to 30 rupee. अगला note A28 inset E, secretary ministry of finance MG Kaul के हस्ताक्षर,
M.G. Kaul took his charge as the 9th Secretary, Ministry of Finance. He also served in the post of Secretary, Department of Economic Affairs, Government of India. His signature appeared from the 20th to 35th issues of Rupee 1 note.
Sun 1973, market price 20 to 30 rupee. अगला note A29 inset F, signature MG Kaul, सन 1973, वर्तमान मार्केट प्राइस 20 to 30 rupee. अगला note A30 inset F, signature secretary ministry of finance MG Kaul, सन 1974, वर्तमान मार्केट प्राइस 20 to 30 rupee. अगला नोट है A31 inset G, signature MG Kaul, सन 1974, वर्तमान market price 15 to 30 rupees.
अगला note A32, inset G, signature MG Kaul, सन 1975, वर्तमान market price 15 to 30 rupees. अगला note A33, inset H, signature MG Kaul, सन 1975, वर्तमान market price 30 to 50 rupees. अगला number A34, inset H, secretary ministry of finance MG Kaul, सन 1976, वर्तमान market price 15 to 30 rupees. अगला नोट MG Kaul की सिग्नेचर वाला आखिरी नोट A35। बाकी सभी कुछ पिछले नोट जैसा समान है, लेकिन एक बार फिर से इंसेट की जगह चेंज की गई है। इस नोट का इंसेट है आई, जो लिखा गया है नंबर पैनल के पृष्ठ भाग के मध्य स्थान में। वर्तमान market price 40 to 70 rupees. अब बात करते हैं डॉक्टर मनमोहन सिंह के सिग्नेचर वाले पहले 1 रुपए के नोट की।
Dr. Manmohan Singh, academic and administrator, had served as Secretary Finance as well as Member Secretary of the Planning Commission prior to his appointment as RBI Governor. Later, he served as Finance Minister and Prime Minister of India.
Number है A36। Doctor Manmohan Singh के सिग्नेचर वाले प्लेन इंसेट के इस 1 रुपए के नोट में प्रीफिक्स में बड़ा बदलाव किया गया था। इसके पहले जितने भी नोट छपे थे उनमें प्रीफिक्स वर्टिकल पैटर्न में लिखा रहता था, लेकिन 1976 के इस नोट से प्रीफिक्स हॉरिजॉन्टल पैटर्न में लिखा जाने लगा, जो पिछले 44 साल से लगातार जारी है। वर्तमान मार्केट प्राइस 15 से 30 रुपए। अगला नोट भी डॉक्टर मनमोहन सिंह की सिग्नेचर वाला A37, plain inset 1977 के इस नोट की वर्तमान मार्केट प्राइस 15 से 30 रुपए। अगला नोट A38, doctor Manmohan Singh के सिग्नेचर वाले इस नोट में एक बार फिर से इंसेट के स्थान को बदला गया है। इंसेट ए को इस बार जगह दी गई है प्रीफिक्स के पृष्ठ भाग में सबसे पहले। नोट के बैक साइड में बाकी सभी कुछ पिछले नोट जैसा समान है, बस सन बदला गया है 1978। 1978 के डॉक्टर मनमोहन सिंह की सिग्नेचर वाले इस एक नोट की वर्तमान मार्केट प्राइस चल रही है 15 से 30 रुपए। अगला नोट भी डॉक्टर मनमोहन सिंह का A39, इसमें भी बैक साइड में मात्र सन चेंज किया गया है। सन 1979 के इस नोट का प्रीफिक्स है ए एवं वर्तमान मार्केट प्राइस 40 से 60 रुपए। डॉक्टर मनमोहन सिंह की सिग्नेचर वाला 1 रुपये का आखिरी नोट A40, जो 1980 में जारी किया गया था।
इनसेट ए 1980 के इस नोट की वर्तमान मार्केट प्राइस 15 से 30 रुपए। डॉक्टर मनमोहन सिंह के बाद अगले सेक्रेटरी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस थे RN Malhotra.
Ram Narayan Malhotra, a member of the Indian Administrative Service, served as Secretary of Finance and Executive Director of the IMF prior to his appointment as governor. During his tenure, the 500 rupee note was introduced.
A41 RN Malhotra की सिग्नेचर का पहला नोट। इस नोट का बैक साइड पहले वाले नोट जैसा समान है, यहाँ तक कि सन भी सेम है। पिछला वाला भी 1980 का था जो डॉक्टर मनमोहन सिंह का था, और ये RN Malhotra का है, यह भी 1980 का ही है। और इस नोट का फ्रंट भी पिछले नोट जैसा समान है, यहाँ तक कि इंसेट भी वही है, इंसेट ए, बस बदला गया है तो सेक्रेटरी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का सिग्नेचर। वर्तमान मार्केट प्राइस 10 से 20 रुपए। अगला नोट भी सन 1980 का ही है, A42। Back पिछले नोट जैसा बिल्कुल समान है, कोई बदलाव नहीं है। इस नोट के फ्रंट साइड में सिग्नेचर भी RN Malhotra के ही हैं, बदला गया है तो बस इंसेट, इसका इंसेट है B। वर्तमान मार्केट प्राइस 10 से 20 रुपए। अगला नोट A43, इसकी डिजाइन चेंज, अरे नहीं बस करते हैं। अब अगले वाले नोट की डिजाइन भी चेंज हो गई है और वीडियो भी लंबा हो रहा है, तो आगे की बातें करेंगे कल। पहले नोट कर लीजिए राज की बात। यदि आप किसी भी तरह के नोटों का कलेक्शन करते हैं और उस कलेक्शन में सभी नोटों के आखिरी के 2 या 3 नंबर्स सेम होते हैं तो उस कलेक्शन की वैल्यू बाकी आम कलेक्शन से बढ़ जाती है। यदि आपने पिछला और यह वाला वीडियो बहुत ही ध्यान से देखा हो तो प्लीज़ एक बात कमेंट करके हमें अवश्य बताइए, 1949 से 1980 तक के 1 रुपये के नोटों की डिजाइन में टोटल कितनी तरह के बड़े बदलाव हुए हैं। धन्यवाद। तो दोस्तों, इस एपिसोड में हमने देखे 1980 तक भारत सरकार द्वारा जारी किए गए 1 रुपये के सभी नोट। इससे आगे के नोट हम देखेंगे हमारे अगले एपिसोड में। तो आपको यह वीडियो कैसा लगा? कल भी आपने वीडियो देखा था, आज भी देखा, और इसका अगला भाग हम आपको कल दिखाएंगे। और कमेंट करके हमें अवश्य बताएं इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको कैसी लग रही है, क्योंकि आप लोगों के कमेंट जब आते हैं और हम उनको पढ़ते हैं तो हमें आगे वीडियो बनाने में उनसे काफ़ी मदद मिलती है। आप लोगों के विचार जानने को मिलते हैं, आप किस तरह के वीडियो देखना पसंद कर रहे हैं। यदि हमसे किसी तरह की गलती हो रही है या आप कुछ और देखना चाहते हैं तो कृपया हमें अवश्य अवगत कराएं। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है और आप तारीफ न करें तो कोई बात नहीं, लेकिन यदि आपको इस वीडियो में कोई कमी नज़र आ रही है तो उससे हमें अवश्य अवगत कराएं, ताकि हम हमारे आगे आने वाले वीडियोज़ में उन कमियों को दूर कर पाएँ और आपके लिए अच्छे से अच्छे वीडियो प्रस्तुत कर पाएँ। आज के लिए बस इतना ही। बहुत ही जल्द मिलते हैं इसी वीडियो के अगले एपिसोड में।
103 साल की कहानी raj gyanee की जुबानी पार्ट 3 में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा, आपके अपनों के लिए, हमारे लिए और देश के लिए। और हाँ, मुस्कुराते रहिएगा क्योंकि आप कैमरे की नज़र में हैं। जय हिंद, जय भारत।